आजे आपड़े बनावी सु गलकानो साग तो फ्रेंच घरमा नाना मोटा बद्धाने पसंद आवे ने एवु असल देसी काठियावाडी रीते आजे आपड़े गलकानो साग बनावानू छे औने आज साग में एक सीक्रेट वस्तू एवी उमेर सु ने तो घरमा नाना थी मो कुणा होवा छोई आवासरुस कुणा औने ताजा गलकानो साग बनाव सो ने एतले साग स्वादमा मिठू पन बन से औने साग जल्दी चड़ी पन छे तो गलका समारी लेशु तो गलकानो आगर औने पाच्छर्ण भाग आरे ते आपड़े अलग करी लेशु आने एकदम कुणी एवी चाल ओवा थी वधारे चाड़ी नै पना एकदम फातली पातली चालू पर्थी उतारी लेशु आहिया बने गलका पर्थी चालू उतारी लेशु आहिया तमे जुव एकदम कुणा एवा आपड़ा गलका छे आरितना गलका हसे ने तो ज तमारू साग मिठू जुँ सेच पाका गलका हसे के कड़प थाई गयेला गलका हसे ने तो चड़ता पन वार लागसे औने साग मो स्वाद पन बरोबर नए आवे एकदम सरस कुणा लेवाना तो आरिते आपड़ी चार भाग करी और मिडियम साइज ने टुकडामा गलका समारी लेशु आरिते एनना माट अहियामे खानेने लिधेली छे, जो खानेनी अहियामे नानी शाइज नी छती साथ कड़ी लसण लिधेलू छे, लसण निप्रमान तमें तमारा केस्ट मोचब लए सपको छो, पन गलका के तुरियाना साग मा लसण निप्रमान थोड़ू आगड पर तुलेवान जित्ती साख वधारे स्वादिष्ट लागे पन जो तमें लसण ना खातावोई पर लसण स्किप करी देवानू अवे लसण नी साथे ज अट्धी चमची जीरू उमेर सो अने साथे थोड़ू मिठू उमेरी देशू जीरू अने मिठू उमेरी अने लसण आपड़े खांडी लेशू तो लसण नी साथे बेचमची लाल मर्चू पाउडर उमेर उमेर शू लाल मर्चू पाउडर पन तमारे टेस्ट मुझाब तमें वधारेके वच्चू करी सको छो तो ओंत्यार बेचमची वमेरू छू एँ पन खांडी अने आपड़े लसण साथे शार रिटे मेक्स करी लेशू आरि तक लसण वाडि चत्नी तयार करवानी छे पन जो तमे लसण वाड़े चत्नी घरमा तयार रागता तो यह तैयार चट्नी तमारे साक्मा उमेरी देवानी तो यहां लसनी चट्नी तैयार थाई गए छे तो लसनी चट्नी आपड़े एक वाटकेन काथ लेशू अवेनी साथे जापड़े अड़्धी चमची हडदर उमेरी देशू अने बदू मेक्स करी लेशू थोड़ू पाणी उमेरी औने मसाला पेश्ट तयार करी लेशू आरी ते मसाला पेश तयार करी औने जहरे साकमा उमेर सो ने त्यारे साकमा मसाला नो स्वाद बोव सरस आउसे कारण के मसाला थोड़ू पाणी उमेरी ने मेक्स करवा थी थोड़ा फुली जाई छे जेथी मसाला तेल मा पड़ता बरता न थी औने साकनो स्वाद पन बोव सरस अधिया साक माटेनी मसाला पेश्ट तयार थाई गई छे तो वे साक बनावी लए तो साक बनावा माटे गेस परकडाई मा तेल उमेर शुँ तेल गरम थाई गिव छे चपटी राय उमेर शुँ राय शरस फुटे एकले हिंग उमेरी दे शुँ अने तडस आपरेशा तयार करेली मसाला पेश्ट चे तेल मा उमेरी देशु आने आप टरस ठाकाण ठाकी देशु मसाला पेश्ट तेल मा उमेरो एकले गेस नी फ्याँ एकदम धिमी करी देवा नीग। यह थी लालमेक्टू पावदर नेग। आरीते तेल मां मसाला पेस्ट उमेर सो ने एकली साक मां तेल मां मसाला एकदम सरस चड़ी जसे परिणा में साक नो कलर बहुं मस्तो आउसे आजी ते मसाला पेश्ट तेल मां साथड़ी लेशू, नहीं तमें जुव, के मसाला पेश्ट आपड़े तेल मां उमेर ताज एकदम लाल चटक कलर आवी गयो छे, हवेचे समारीन राखेला गलका छे ने एकड़ाई मां उमेरे देशू, आगड में तमने जणावियू ए प् करी लेशू, आपने लसण नी चट्नी मां काचू जीरू उमेरेलू, लसण पन काचू हतू, एटले आपड़े मसाला पेश्ट ने तेल मां उमेरवानी छे, जेथी करी ने जीरू औन लसण नो काचू स्वाच जतो रहे, तहिया बद्धू ज मिक्स करी देथू छे, हवे सा सारी ते मेक्स करी देशू, हवे त्यार आपने साक मां पाणी नाखवानी बिल्कूल जरूर नथी, ठाकन ठाकी देशू, गलका मां ओल्रेडी खुबज पाणी नुप्रमाण वोई छे, जेथी गलका मां थी पाणी छूट से औने साक बफाई जसे, पन जरूर पड़े तो पाणी छूटू पड़वानी ताई आरी थाई गई छे, गलका आरी ते उपने चे करी लेशू, खरी पाचू ठाकन ठाकी देशू, आरी ते गलका ब्यथी त्रण वखत उपने चे करवाना, जेथी बधाज गलका एक सर्खा बफाई जाई, थोड़ी बार पछी तमे जोई गलका मा थी घणो बतू पाणी रिलिस थाई गियो छे, आने गलका पचास्टा का जेटला कूक पन थाई गिया थे, हवे गलका मा उमेरवानी सीक्रेट वस्तू छे, एचे मगनी दाड, तो अहिया मगनी दाड एक मुठी जेतली में कलाक पेला उफाडा गरम पाणी मा पला तो पन तमारी मगनी दाड एकदम सारस्पलडी जेसे, तो पलाडरेली मगनी दाड गलका पचास्ती सांटा का जेटला कूक थाई त्यारे आपणी साख साथे उमेरी देवानी आने mix करी देवानी जी घल्कानी साथे मगनी दार पन...एकदम सरस्ब भफायई चाई मगनी दार्ड गल्का साथे 1-2 मीक्र सके देथी चे अन्या साथे आणे आण साखमा आपड़े पाणी उम्हेर बांडी जरूर न自己 आहिं आत्समे जोई सको चो के गलका माथी ओल्रेडी खणू बधू पाणी रिलीस थायलू छे तो गलका ना पाणी माज मगनी दाड़ पन बफाई छसे ठाकन ठाकी देशू अने गेशनी फ्लेम एकदम धिमीच राखसू ठोडी बार पछी साक चेक करी लए तहिया तमे जोवो के बिलकूल पाणी ना उप्योग वगर गलका एकदम सरस बफाई गया छे अने गलकानी साथे मगनी दाड़ पन सरस बफाई गई छे अने शाकनो प्रेक्स्चर तमे जोए श़कोच्छो फ्रेश ओच्छा तेल मा पन आ साक एकदम मस्त तयार थाई यलोचे હવે છેલે સાક માં આપણી દોટ ચમચી જેટલું થાણા જીરુ પાવડર ઉમેર સું થાણા જીરુ પાવડર આરીતે ઉપયોગ બગર એકદમ મસ્ત ચટા કે દાર એવા ગલકાનું સાક તયાર થયે લું છે